हेलो पेट लवर्स, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel ASD Pet Care में। और आज फ्रेंड हम आपके लिए लेकर आए हैं Saint Bernard डॉग। जो Saint Bernard डॉग है ये काफ़ी बिग ब्रीड होती है, जाइंट ब्रीड होती है। तो जो लोग बिग ब्रीड और जिनके पास स्पेस की कोई प्रॉब्लम ना हो और जाइंट ब्रीड पालने के शौकीन हो, जिनको कि बड़ी बड़ी ब्रीड पसंद हो, वही लोग इसमें मतलब इस पपी को लेने की बात करें। अब अगर इनकी ओरिजिन की बात करते हैं कि Saint Bernard डॉग किस टाइप का डॉग है, कहाँ से आता है, मतलब कैसा डॉग है, तो बेसिकली ये जो डॉग है ना, ये स्विट्ज़रलैंड की ब्रीड है, स्विट्ज़रलैंड की ब्रीड है और इसको वहाँ पर रेस्क्यूज़ के अंदर यूज़ किया जाता है। इसकी जो स्मेलिंग पावर होती है वो इतनी तेज़ होती है कि ये बर्फ़ के काफ़ी फिट नीचे तक लोगों को सूंघ के उनको रेस्क्यू कर लेते थे। जैसे कि लोग बाग माउंटेन माउंटेनरिंग करने जाते थे तो वहाँ पर अगर कोई बर्फ़ के अंदर दब जाता था, फंस जाता था, तो ये डॉग जाते थे और वहाँ से बर्फ़ के अंदर से उन्हें स्मेल करके उन्हें बाहर निकाल के, इतनी पावर होती है इन, इनके अंदर कि अपन बर्फ़ के बाहर मतलब बर्फ़ खोद के अपने जो पावर से ही उसे खींच के बाहर निकाल लाते थे, जो भी मतलब बर्फ़ के अंदर दब जाता था। और इनके गले के अंदर जो है ना एक एक मतलब बैरल टाइप का होता था, उसके अंदर रम हुआ करती थी। जैसे ही वो लोग निकले बाहर तो फिर उनको ये रम पिलाया करते थे। मतलब ये बेसिकली रेस्क्यू डॉग ब्रीड के तरह यूज़ किया जाता था स्विट्ज़रलैंड में। तो अगर वैसे भी बात की जाए इस डॉग इस डॉग की, तब जब तक आप इसको गार्ड ट्रेनिंग नहीं दिलाते ना, तो ये डॉग बड़ी बिल्कुल शांत डॉग रहते हैं, एकदम फैमिली डॉग है, बिल्कुल शांत डॉग ब्रीड रहते हैं। और अगर इनकी अब अगर मैं इनकी आगे की बात करूं तो जो है इसके अंदर काफ़ी ब्रीड अभी इंडिया में आ चुकी है। मतलब पहले जो आ, मतलब ओरिजिनल जो Saint Bernard जिसको बोलेंगे, उसकी हाइट काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी हेल्दी होता है, डाइट भी बहुत होती है। अगर <laughs> मतलब आप इसको पालते हो तो अपना एक्सपेंसेस थोड़ा अलग से रख लेना डॉग के लिए, क्योंकि इसकी डाइट बहुत ज़्यादा होती है। तो अब जो है इंडिया में क्या हो रहा है कि Saint Bernard के सस्ते पपीज़ भी मिलते हैं, बट सस्ते पपीज़ के चक्कर में जो है ना आप गलत चीज़ ले लोगे। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप थोड़ा सा जो है ना पैसा ज़्यादा खर्च कर लो, क्योंकि देखो क्या होता है ना कि डॉग जो हमने ले लिया है उसकी वैक्सीनेशन और इन सब पे तो खर्चा बराबर ही लगता है, डाइट, वैक्सीनेशन और सब पे। तो पहले हम सस्ता ले लेते हैं तो फिर बाद में जब वो बड़ा होता है तो रिज़ल्ट उसका कुछ खास निकलता नहीं है, तब हमें फील होता है कि हमने जो है ना बड़ी गलती कर दी है। तो इसीलिए अच्छी चीज़ लो, ट्रस्टेड चीज़ लो। और अगर इनकी प्राइसिंग की बात करें फ्रेंड, तो इनका प्राइस जो है, मेल का प्राइस रखा गया थर्टी थाउजेंड और फीमेल का प्राइस रखा गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये ब्रीडर के द्वारा प्राइस रखा गया है। लोकेशन इनकी दिल्ली है। शिपिंग पॉसिबल है all over India. All over India में कहीं पर भी पपीज़ भेजे जा सकते हैं।
शिपिंग का चार्जेस एक्स्ट्रा लगेगा, जो कि चार्जेस आपको पे करना पड़ेगा। Shipping possible all over India, shipping charges extra लगेगा। एकदम ओरिजिनल ब्रीड है, मतलब जो फुल हेल्दी, फुल अच्छी, मतलब हैवी बोन और अच्छी हाइट वाली जो ब्रीड है ना, वो ब्रीड है। अगर आपको जाइंट ब्रीड के शौकीन हो तो प्लीज़ इस पपी के बारे में आप सोच सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको टाइम टू टाइम हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाय।